सृष्टि स्थिति विनाशनाम शक्तिभूते सनातनी गुणाश्रय गुणमय नारायणी नमस्ते। शक्ति की ज़रूरत सबको है। जीवन जीने के लिए, अपना जीवन यापन करने के लिए, अपने आप को, अपनी एग्जिस्टेंस को प्रूव करने के लिए, अपने हर एक इच्छा की पूर्ति के लिए, अपनी स्थायित्व के लिए, अपनी, अपने आप को प्रूव करने के लिए शक्ति की ज़रूरत सबको है। दुर्गा सप्तशती शक्ति का ही ग्रंथ है। शक्ति की ज़रूरत सबको है। हर व्यक्ति अपने सभी कार्यों को संपूर्ण करने के लिए शक्ति का ही शरणागत होता है और शक्ति की ही साधना करता है। पूरे विश्व में शक्ति को ही जो है परम तत्व माना जाता है। शक्ति ना हो तो हम शक्तिहीन हैं और शक्तिहीन जो है वो व्यक्ति किसी भी कार्य को पूर्ण रूप से संपादित नहीं कर पाता, अपने आप को प्रूव नहीं कर पाता, कमज़ोर रहता है और कमज़ोर को हर व्यक्ति दबाता है। आज के समय में आप देखें कितने प्रकार की समस्याएँ हैं, कितने प्रकार के लोगों की, मैं सुनता हूँ लोगों की बात कि फलान शत्रु जो है वो मुझे परेशान कर रहा है, मैं बहुत कमज़ोर हूँ, मैं दरिद्र हूँ, मेरे पास पैसे नहीं हैं, तो सामने वाला व्यक्ति जो है वो मेरे पास हमेशा मुझ पे शक्ति का अपना थोपन करता है, यानी इंप्लाई करता है अपने आप को। हर व्यक्ति अपनी शक्ति को प्रमुख रख के अपने आप को प्रूव करता है। तो एक चीज़ जो समझने वाली है, ये क्यों है? क्योंकि शक्ति ही प्रमुख बेस है, शक्ति ही अस्तित्व है और शक्ति ही सृष्टि है। अब आज मैं जो मंत्र आपके सामने दुर्गा सप्तशती का लेके आया हूँ, वो मंत्र बहुत ताकतवर मंत्र है, उग्र मंत्र है, शक्तिशाली मंत्र है। आपके जीवन में शक्तिहीनता से शक्तिवान बनाना, ये इस मंत्र का प्रभाव है। वो मंत्र है सृष्टि स्थिति विनाशनाम शक्तिभूते सनातनी गुणाश्रय गुणमय नारायणी नमस्ते। ये मंत्र इतना प्रभावशाली, इतना शक्तिशाली है कि सभी प्रकार के गुप्त से लेके सामने प्रत्यक्ष शत्रु इनका नाश करने वाला है। यदि <clears throat> आप समस्या में हैं, यदि आप समस्या में हैं और आपको कोई रास्ता नहीं मिल रहा है तो इस मंत्र की शरण में आइए। शरणागत दीनार्थ परित्राण परायणे सर्वस्यार्ति हरे देवी नारायणी नमस्ते। तो ये मंत्र जो है, पहले सृष्टि स्थिति विनाशनाम शक्ति भूते सनातनी गुणाश्रय गुणमय नारायणी नमस्ते। इस मंत्र का जाप आपको 21 दिन करना है। यानी अभी नवरात्र चल रहे हैं, आप अष्टमी नवमी से शुरू कर सकते हैं, उसके बाद दशहरे से शुरू कर सकते हैं। आपको इस मंत्र का जाप जो है दिवाली तक करना है। किस प्रकार से? रुद्राक्ष की माला, काले हकीक की माला, या फिर स्फटिक की मणि, या फिर स्फटिक की जो माला होती है उससे आपको 11 माला रोज करनी है। इसमें भगवती को लौंग का भोग देना होता है। आसन लाल चाहिए, कपड़े लाल चाहिए। और यदि आप पूर्ण रूप से साधना कर रहे हैं तो आपको प्याज, लहसुन वगैरह छोड़ना पड़ता है, तामसी प्रवृत्ति को छोड़ना पड़ता है और अपने आप को पूरी तरह से भगवती के चरण में लग जाना होता है, समर्पण कर देना होता है। और अपने मंत्र पर विश्वास रखते हुए आपको यह साधना करनी होती है। सृष्टि स्थिति विनाशनाम शक्तिभूते सनातनी गुणाश्रय गुणमय नारायणी नमस्ते। ये मंत्र आपके जीवन में आपके छिपे शत्रुओं से लेके आपके प्रत्यक्ष शत्रुओं तक आप पे जो भी अन्याय रूपी समस्याएं आ रही हैं उनको नाश कर देगा। ये मंत्र महाकाली की उग्र ऊर्जा जैसा है। ये मंत्र देवी दुर्गा के विभत्स शक्ति जैसा है। ये मंत्र काल रात्रि के शुभंकरी रूप जैसा है। ये मंत्र सभी उन दस महाविद्याओं जैसा है जो साधक को जीवन का नया रास्ता देती है। नवार्ण मंत्र अपने आप में शक्ति है। ये जो दुर्गा सप्तशती के संपुट मंत्र हैं, इनको भी अगर हम प्रयोग करते हैं तो हम जीवन में वो सब प्राप्त कर सकते हैं जो हम चाहते हैं। हर मंत्र का अपना अपना प्रभाव है, हर मंत्र की अपनी अपनी शक्ति है, हर मंत्र का अपना अपना ऑरा है, हर मंत्र का अपना अपना केमिकल है। निर्भयता भी एक केमिकल है। यह मंत्र आपको निर्भय करता है सभी प्रकार की समस्याओं से, समस्याओं से लड़ने की शक्ति। शक्तिहीन व्यक्ति कौन है? शक्तिहीन व्यक्ति दरिद्र, कुछ भी नहीं है उसके पास। परंतु यदि ये मंत्र का जाप कर लिया जाए ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। यदि इस मंत्र का अच्छे से जाप कर लिया जाए तो कोई गुप्त शत्रु से लेकर प्रत्यक्ष शत्रु तक हिम्मत नहीं है कोई सामने आ जाए। और कोई, ये मैं ये नहीं कहता कि शत्रु शत्रु तो देखिए हर व्यक्ति, अगर शक्ति का तो स्वभाव ही उग्रता है है ना? जिस बंदे के पास शक्ति होगी, जिस भी व्यक्ति के पास शक्ति होगी तो वो अपना अपना शक्ति का प्रदर्शन करेगा। दुर्गा सप्तशती को पढ़ना और उस देवी के शरणागत होना, यह अपने आप में ही बहुत है। इसका अर्थ यह नहीं है कि आप एफर्ट मत कीजिए, आप साधना कीजिए, साथ में एफर्ट कीजिए। यदि आपके जीवन में, इसमें तीन प्रयोग बता रहा हूं मैं। सबसे पहला, अगर आपके जीवन में कोई कोर्ट कचहरी या कोई भी इस प्रकार की समस्या है, कोई भी ऐसी समस्या है जिसके कारण आप अपनी लाइफ में कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं, तो आप क्या करें, लाल हकीक की माला लें, लाल ही वस्त्र पहने, लाल ही आसन, ठीक, पूर्वाभिमुख होके नॉर्थ ईस्ट की तरफ मुख करके, घी का दीपक जला के, नारियल रख के इसका जाप करें। अभिमंत्रित माला ही ले। बहुत सारे मित्र कहते हैं कि हमने ये साधना की परंतु वो कार्य नहीं हुआ। कारण है उसका, उसके अंदर जो सामग्री प्रयोग होनी है। देखिए, हर एक चीज अगर आप आध्यात्मिक तरीके से कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, वो आप कर रहे हैं। भगवती ने ये नहीं कहा कि अगर तुम ये नहीं करोगे तो मैं ये काम नहीं करूंगी, ऐसा कुछ नहीं है, तुम पे इतनी कृपा नहीं करूंगी। आप कर रहे हैं, कोई इशू नहीं है। परंतु आप इस चीज को भी साथ में समझें कि यदि आप उस एग्जैक्ट तरीके से करें तो आपको अधिक लाभ मिलता है। कुमकुम का जो है तिलक, अभिमंत्रित कुमकुम लें तो और अच्छा। अभिमंत्रित मैं क्यों कहता हूं, हर एक चीज में प्राण प्रतिष्ठा होना बहुत जरूरी है। यानी आपने बाजार से माला खरीदी, आपने उसको अभिमंत्रित नहीं किया, आपने उसे प्राण प्रतिष्ठित नहीं किया, तो वो सिर्फ एक पत्थर है। आप उसको अगर तरीके से जाप करें, आप पहले अभिमंत्रित करवा लें या ले ही एनर्जाइज्ड अभिमंत्रित लें, उसके लिए आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं, यहां पे आनंदों में आपको मिलती है। अभी यह साधना जब आप करें स्फटिक की मणि से, लाल हकीक की मणि से या फिर काले हकीक से। पहला प्रयोग मैंने आपको बताया कि अगर कोई कोर्ट कचहरी का मुद्दा है तो आप क्या करें, आप इसका 11 माला रोज पाठ करें 21 दिन, और उसमें ब्रह्मचर्य रखें, पावर मिलेगी। शांत रहें, मौन रहें यथाशक्ति। लाल हकी की माला यूज़ करें और भगवती के स्मरण में लगे रहें और उसके साथ कवच, अर्गला, कीलक और कुंजिका, देवी सुक्तम और कुंजिका और बत्तीस नामावली, ये भी अगर आप जाप कर लें तो बहुत अच्छा। ग्यारह माला इसका जाप करने के बाद में आप जब उठें तो क्षमा प्रार्थना करके उठें। ग्यारह माला सुबह, अगर आप सुबह रात्रि दोनों करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। अगर आप केवल रात्रि को करना चाहते हैं तो 12 बजे से पहले 9 बजे के बाद इसकी साधना करें। और भोग में लौंग का भोग दें, कपूर जलाएँ, उसके अंदर लौंग जो है उसको डालें। तो जब आप ये करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके जीवन में बदलाव आना शुरू हुआ। आपके अंदर जो भय था या फिर आप कोई कोर्ट कचहरी के चक्कर में ऐसे में उलझे हुए थे जहाँ पे आपको समझ नहीं आ रहा था कि अब मैं क्या करूँ, तो वहाँ पे आपको जो अगेंस्ट थे वो भी फेवर में आने शुरू हो जाएँगे। अधिक जानकारी के लिए आप जो है आनंद हो से संपर्क कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं।